नमस्कत दोस्तो मैं हूं मिलन और help box में आप सभी का स्वागत है अगर आपने âu करद कर लिया है और आपको समझ में नहीं आ रहे कि केरेट गआपै का build generate its क्या होता है है due date क्या होता है minimum due क्या होता है और credit limit क्या होता है यह सब और भी बहुत सला है तो आप इस वीजिटी कर देखते रही है आपको पूरा clear हो जाएगा तो आए करते सबसे पहले सूर करते हैं जब एक काड़ कर लेते हैं तो करेड़ के तुर beiden लिखा रहता है कि आपका बील जंशल के गया होता है तोस्तिन को फिरा यहां पर 13 February बिल जनरेट जब डेट होता है तो बिल जनरेट डेट से 20 दिन के अंदर 20 डेट के अंदर हम लोगों को जो बिल है वो पेमेंट करना होता है तो 13 February हुआ तो 13 February के बाद यह 20 डेज अगर आड करेंगे तो देखिए 3 March आता है 3 March तो मतलब यहां पर 3 March तो यह 3 March के अंदर हमको पेमेंट करना है या उससे पहले तो यहां पर जो हर एक महीना 30 दिन का कल्कुलीट के जाता है तो यह बिल जनरेट से 20 डेज के अंदर हम लोगों पेमेंट करना होता है जो है 3 March आगर आप उससे बाद पेमेंट करेंगे तो आपको final लगेगा और interest यह दो वहां पर एक minimum due जैसे 300 400 500 पर लिखा रहता है वह आप payment ना भी कर सकते हैं मतलब बाद में कर सकते हैं उसके लिए कुछ भी चार्ज या इंट्रेस्ट नहीं लगता है तो ओ होता है minimum due ओ आपका card का अगर app खोलेंगे तो वहां पर लिखा रहता है आप वहां पर 500 रुपीस है तो अगर आप 10,000 बील आप minimum due 500 रुपीस है तो आप 9,500 रुपीस भी payment करेंगे तो आपका कोई interest या fine नहीं लगेगा मतलब 500 रुपीस आप minimum due राख सकते हैं तो ओ हो गया minimum due उसके बाद आते है total bill total bill क्या होता है total bill सापोज सापोज आपने 10,000 का swapping किया यहां पर दिखे आपका 13 तारिक का billing date है वा सापोज आपने यहां पर 30 तारिक को मतलब जानवारी का 30 तारिक को 10,000 का swapping किया ठीक है तो यहां पर 30 तारिक को इसके बाद कोई swapping आपने नहीं जाए किया सापोज इहां पर 30 तारिक का इस महिने कोई jestem swapping नहीं किया तो आप 10 तारिक को एकई swapping नहीं किया तो तो अंग्ण goण तो यह तिस तरह को आपने शॉपिंग किया था तो उसके बाद यह अपने 14 सब्सक्राइब लिया लेकिन यह पर तो आपका बिल जाने डेट नहीं होगा यह कब बिल जानेट होगा मैने का थारीख को ठीक है मैंट्याπό मुडीघ को कि अगला मेंट तरहरी को कैलकुलेट होगा तो यह हो गिया अन्विल्ट टरेंजक्षन, तो अन्विल्ट टरंजक्षन यह क्या होता है ने में आए अपका देयरतीत का देट है उसके बाद आग्के सवापिंग करें कि आगला महिन वह में आएगा पहले महिने का पीछ में एड़ में लौग यह होगा उन्बील ट्रेंजेक्शन उसके पदर टोटल टोटल इूज्ट इसको बाद अपसे आता है यूज्ट कितना अ ऐसे हजार और ऐबल एबेध और एक बात मैंना भूल किया केडिट लिमिट अब जब काड लेते है तो आप एक कैडिट लिमीस दिया दिया है कि कितना तक आप उधार ले सकते हैं यहirm हो था shopping या bill payment कर सकते हैं तो यह suppose आपका card का limit है एक आजार एक लाग होता है पच्छास अजार दस अजार ऐसा होता है ठीक है? उसके बाद able-able होता है, मतलब आपका card का limit है एक लाग और आपने 20,000 का shopping का लिया है, bill payment का लिया है तो आपका कितना बाच रहा है? तो यह हो गया आपका available limit तो आपको फिर से बाता देता है क्या-क्या system है इसमें यहाँ पर देखिए अगर सबसे पहले bill generate date अगर आपका bill generate date तेरा तरिक हो है तो उससे bill generate date जो bill generate होगा उससे 20 days के अंदर आपको payment करना है 20 days के अंदर तो तो यह सिस्टेम हो गया उसके बाद देट जो bill generate date से 20 दिन उसके बाद है minimum due minimum due आपका कितना swapping कर रहे है उसके ओपर demand करता है यह जादा नहीं होता है 500, 600, 200, 200, 200 ऐसा होता है जो आप due रख सकते है जिसके ओपर कोई charge या interest कुछ भी नहीं लगता है उसके बाद है total bill मत्बडब आपका कितना bill हो रहा है मत्दब पिछले महीने से 14 तर ine अगर आपका bill generate date 13 तरीख है मत्दब उसके बाद एक add कर लिजे पिछले महीने 14 तरीख से इस महीने का 13 तरीख तक आपका कितना swapping या bill payment किया है तो ओ add हो के यह पासरता सुआइब को ब्राइब करें Ltd щоб 18-30% में 66 00-502. चोतोम बिल जाली अगले जाली पिंद धृकन खेजा में 25 comparture TV जोपनी कीज़ pilgrimage सुटोमिंट है के जोपनी जन्वीकला चेंच करें पर करेंगे मतलब तोटाल कितना यूट किया है मतलब, जो dal जानुट के लिगका है, मतलब जो आप की प्था है will जो एड़त करूद क्या है, इस एक लाक है, अपने तोटाल감नी ऐन्ट के लिगे बाद है के लिगAudा, उतने वाभन के तो यह सब है आपका केड़ का सिस्टेम तो यह आप ठीक से जानके रखिए क्योंकि अगर आप थोड़ी से भी इसमें आपका जाननेंगे नहीं कुछ भी तो आपको फाइन लग जाएगा इंटरेस्ट लग जाएगा और यह फाइन इंटरेस्ट बहुत जादा होता है तो इस इस वीडियो के लिए फिलाल इतना ही फिल्म लेंगे कुछ नया वीडियो के साथ नया टॉबी के साथ अगर आपको वीडियो से कुछ सिखने को मिला है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिए वीडियो को लाइक कीजे और जाज़ादा स्यार कीजे थैंक्स वर लाचिं इस वीडियो